वाह! क्या नजारा है! बड़्डे बॉय और बड़्डे बॉय के सामने रखा केक। लेकिन ये क्या? हाथ में तमंचा? तो गुरू इन लॉंडों को केक काटने के लिए चाकू की जरूरत नहीं पड़ती। दबंगई का जुनून ऐसा सर पर सवार है कि तमंचे से ही केक काट दिया। महुबा कई विडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल है, जहां देसी तमंचे से केक काट कर जनम दिन मनाया जा रहा है। ये दबंग सिर्फ तमंचे से केक काट ही नहीं रहे हैं, बलकि तमंचे की नाल से एक दूसरे को केक खिला भी रही है। मतलब स्वैक देख रहे हैं, ना कानून का डर, ना पुलिस का खौब, खुले आम ये लड़के वुर्दंग काट रही है। श्रीनगर कोतवाली की कस्बे का ये पूरा मावला है। जहारात के समय लड़कों ने बड़्दे पार्टी मनाई, लेकिन ये कोई आम पार्टी नहीं थी। खुले आम अवैद तमंचे से केक काट कर सेलिब्रेशन किया गया। केक काटने के बाद बारी बारी से तमंचे की नाल से सभी दोस्तों को केक खिलाया क्या। अब इस वक्त इन्होंने सोचा भी नहीं होगा कि ये वीडियो इतना वाइरल हो जाएगा। लेकिन भाया इन लोगों ने तो आक्शन कर दिया, अब बारी थी पुलिस के रियाक्शन की। ये वीडियो जैसे ही वाइरल हुआ, पुलिस ने मामले का संग्याल दिया। एस पी अपर्णा गुपता ने आरोपियों पर कारवाई के निर्देश दिये। जिसके बाद श्रीनगर कोतवाली प्रभारी गणेश कुमार ने बताया कि वीडियो की जाँच करने के बाद अब एत तमंचे से केक काटकर बड़े पार्टी मनाने वाले तीन लोगों को गिरफतार कर लिया है। इस मामले में पुलस ने रिशब गुपता, लोकेंदर प्रताप सिंग और धीरेंदर को गिरफतार कर लिया है। वहीं मोनू पांडे, मौन्टू और विक्स गौड अभीव परार हैं जिनकी गिरफतारी के लिए पुलस लगातार दबिश दे रही है। तस्वीरे देखिए जरा, पहली तस्वीर एकदम दबंग टाई, किसी का डर नहीं, किसी का खौफ नहीं, जो मन में आया वो किया, हात में तमंचा लहर आया और भौकाल काट दिया। लेकिन दूसरी तस्वीर में मौजूदा हालाद देखिए, टशन दिखाने वालों की पुलस ने हवा निकाल दी और आप हवालाद की हवा खा रही हैं। ये दो तस्वीरे ये बताने के लिए काफी हैं, कि भाईया ये उत्तर प्रदेश है, यहां भौकाल काटोगे तो रगड दिये जाओगे।